विदार्ट्यो नोवी कक्षा के हिंडी क्लास में तुम लोगों का स्वारत है हम आज पढ़ने जा रहे हैं आलोग भाव एक क्यांताज़त हिम्मत और जिंदेगी पाथ के अगले पैठ्थांस पहले पैठ्थांस में हमको मिला था कि लेखा का कहना है कि लेखा ग्रामधारी सिंह दिंकर जी है हम जाते हैं इसके बारे में और लेखा ग्रामधारी सिंह दिंकर जी का कहना है कि हिम्मत सबसे बड़ी सीज होती है जिंदेगी में तो जिंदेगी में जो हिम्मत नहीं दिखा पाता उसे कभी शखलता नहीं मिलती हमें मिला था कि जो फूलों नीचे पलते हैं उसे कभी जीवन की असीयर के बारी में पता नहीं चलता जो रेकिस्तान से आये हैं जिसका पंध सुखा हुआ है उस connect होका। पानी में अम्रेद वाला तत्वा होता है और हमें वी याथा कि सूख देने वाली सीजिए पहले भी है अब भी है लेकिन जो सूखों का मिल्ला पहले चुकाता है उसका मज़ाबाद में लेता है वही सच्छा सूख होता है और जो पाउ मिटने के कौप से पानी में जाने से द लिदेर का काम किसी अच्छे काम में लगया ने अपना समय अच्छे काम में बिताया है ऐसा समय और हमें मिला था कि उपास और शंव्यम ये दो लो हमारे जीवन में जलूरी है और dud 기 WOW जनतियां के पाराप कि यहां करी मिली तो इसके बाद हम अगली पाइठांस की और चलेंगे तो यहां कहा गया है कि विंस्टन चर्शिल जो दीत्य विश्वयूद के दोरां बृतेन के प्रधान मंत्रित है तो विंस्टन चर्शिल ने कहा है कि जिन्ड़गी के सबसे बरी सिफत हिम्मत है आर्मी के और सारी गुन उनके हिम्मत होने से ही पैदा होते हैं तुम्हें अगर गुन है तो उसे तु तो तुम्हें हिंम्मत दिखाना होगा यहीं विस्टन सडसिकाँ बहना है अगर तुमने सही समय पर आप नहीं दिखाया तो तुम्हेरे गुन का विकास कभी नहीं हो पाएगा तुजीन्ड़गी की दो सुर्टे है तो एक है कि आतनी बड़े-से-बड़े मकस्द के लिए कोशिश करें जगमगा की वीजित पर पंजर डालने के लिए हाथ बढ़ाए और अगर असफलता है कदम कदम पर जोस की रोश्णी के साथ अंधियाली का जाल बून रही हो तब भी उन पीछे पाउना खताए और दूसरे सुरत या है कि उन गरीब आत्माओं का हमजोली बन ज जो ना तो अधिक सुख पाती है और ना जिन्हें बहुत अधिक दुख पाने का संग्योग है कि विए आत्माओं ऐसी गोधूली वे रस्ती है जहां ना तो जी ठंस्ती है और ना कभी हार रोनी की आवाज सुनाई करती है तो लेखो के याद की कोई से तो वल्कॉम जे उन बालके बुजी पाइसा अगर पाठादा मियों हावार्ट्रों का हिं लेके अखोल हुने पालू और एक आमी पाइसो जे उन बिटेन और प्रधान मंत्रिया से लिए उन इंस्टेन सरसी और टेमकी कोई से जीवन और होनुट कोई आगर पस्तुटू ये खोई से हिम्मत और और है नोचव णोकि आख सक्करी आख अगर ईयुन अगरा डेलू और है आगरयका देता अगरश्पाद और कर दोजिया घंडरे कोई से लिकांपलमे इता अगर देश्याanka गर्श्पाद अगर कोई सप कोई से लिए सattendाटू ये आखunto कॉद सक्सारू आगर और वूटा की प्रफबूनी तो सबीग युदसे क कोरिषे पर दमोड करने जर्फता करीशे अरुड़ क्यूर क्योंकि उसे जोदी वह अ हखळिए, पुनाध है काम नो जुशेर, नो दमेर है काम पोद आगाल ही जाबूले आगाल हीगोई बाड़े बाड़े तार अंधार रेखीशे तोठा पिवकी होसे इसल माने फोरी डियार है है हाहोखरे होकोलो पोरी स्थीटियों होन भुखी नहांसे और दिट्टियों सभीतो एई तोए देखाईशे जे हे गोरिब माने लुखिया मानमहर हो जोगी हुआ जी होकले ना अधिक खुख पाई ना भी डुख पाई ते वुख पाई तनेयों को एनुका अटा गोधुली आँमने जो एखालो नो और ना राध हे कमा मानमहर गोधुली व assessments एनुका ता जीबन जापन करे जेता ते विटेवन हम नीजी केऊ और नहां हें वह पानी पीटे हैं वह जिन्देगी के साथ जुआ नहीं खिल सकते और को तकता है कि पुरी जिन्देगी को दाउं पर लगा देने से कोई आनन नहीं है अगर रास्ता आगे ही आगा निकल रहा हो तो फिर असली मजा तो पाँ बढ़ाते जाने में है साहस की जिन्दगी सबसे बरी जिन्दगी होती है ऐसी जिन्दगी की सबसे बरी पहसान हो कि वह बिल्कुल निदर बेखोब होती है साहसे मनिष्च की पहली परचान यहीं है कि वह बिल्कुल निदर होता है किसी बार के वह चिंता नहीं करता और तमासा देखने वाले लोग उसके प्रभी क्या भाव रखते हैं उस पर उंध्यान नहीं देते आस परोस्य जन्मक की पिक्षा करते हैं वह और कांटी करने वा पाहक हर जिबन परे होजिए आसोल जिवान आरु एनको जिवन जिएहका थाहकी लुग तेहनों की अखवली कोई से बिल्ध्कुल निदर मने भयातू नहों है तेहों नियर भई होए आरु बिल्ध्कुल बेखको एको कथालोग भई नकरे आरु तेहां थाहकी मनो सर पुट्टो निदिये अरु की करे तेहों प्रधान तकक्त की मने यह हक्ति तुगी जे मनुष्टा को प्रकार्ज भी उसी आदमी से इंदाई अरु हेजल मनुहार डरै जिजन हाहोखी होई तेहां पराई की होई मनुष्ट्र प्रकाक्पवा देखा जाई और जिहों कले क् तेहनुके की करे उस्तोर पाज़र मांधी की कोड़ी से यह कठा तुलोम दखन परे निज़ोर उड़ेश आगात्रा की आधुआई जाए सासी मनुष्ट्र उन सपनों में भी रस लेता है जिन सपनों का कोई विवारिक अर्थ नहीं है हाहो की मनुए हे होपुन प्रोर प्राव की कोड़ी से उन सपनों में भी रस लेता है जी होपुन बिलाकवत की ने ठाक है एको विवारिक अर्थ ने ठाक है हे होपुन बिलाक प्राव और निरोख बोस्पेटार प्राव टेमरों करें रख फुलोब जाने बली लेखो के माद कोई से रहे हैं सासी मनुष्या सपने उधार नहीं लेता वह अपने विशारों से मेरा माँ मुआ अपनी ही किताब रहता है तो बिसार जी बलाग बिसार विवेशना थाके जी माद मुआ बिसार कर होकती है निज़ जी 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 इस्टीवोंगी नेज़े बिसार विवेशना कोई जी तो खथिक बूल भवे हाहों की व्यक्ति यह कोठाटु है ग्रहन करें जुन में सलना और जुन में चाड़ना या भेश और भेर का काम है सिंग तो बिल्कुल अकेला होने पर भी मगन रहता है तको सही हो और जुन में सलना भेश और भेर का काम है भेरा बाप मोहर है काम बुली कोई सहां जुन पाती पाती सोड़े खिए होटे कि तो हींहार अकोले हाहों की कोई था क्या रोखोले था क्या अकोथा अर्णल वेर्नेट ने एक जगा लिखा है कि जो अदमी यह मसूस करता है किसी महांदिश्य के समय और साहस से काम नहीं ल सकता है बरे मुखे पर साहस नहीं रिखाने वाला अदमी बराबर अपनी आत्मा के भीतर एक आवाज सुनता रहता है एक ऐसे आवाज जिसे उन ही सुन सकता है और जिसे वर्लोख भी नहीं सकता अर्नल्ड्गी और बेनलनल्ड यह उसे किसी महादिश्य के जमाय, पणुबाता महान गिभधनों भाई गिसे ऐसे क कñoड़ो शौक कमेवा और यह भीतर सांव बात शेसे किसी माहनिश्य के बोछता हैadores जीवन ले शिल्कार करीबो नुआरी ले तेव जीवन ले अनुकाता हमोय अहिसे जीखीनी हमो त्या मती खिधान तोल भनो ले अरु बड़े मोके पर सहस नहीं डिखाने वाला अपनी बड़ाबर अपनी आत्मा के विधरे आवासुटाई तो निजोर आत्मार विधर टेव खब्द हुनी ठागे जै तुमी एकाम्सुटाई को बनो ले अरु आत्मार को जीटोँ खब्द आहे बाव मात आहे आत्मा बड़े बड़े कोटे के तुमी हमोय खथी हमोय खथी की धन तो लोबो क्यो लोई या आवाज उसे बराबर कहते तुम साहस नहीं दिखा सके तुम कायर की तरह भाग खड़े हुए तुमी हाहोग देखवा बनोला तुमी भाया प्रवार गोड़े बार काप होड़े बड़े में इस होगो किया हिला सांसारी अर्थ में जिसे हम सुख कहते हैं उसका ना मिलना फिर भी इसके कही स्रेस्ट क कि मरने केस में हम अपनी आत्मा दिकार ना सुलें कि तुम में हिम्मत की कमी थी कि तुम में साहस का अभाव था कि तुम थीक वर जिन्दगी से भाग खड़े हुए तो मोडर हुए बिल्टिकों से हांग खाड़ी गठ़ एक अठा तुम क्वास चेकिज़े सुख हम सुख क कि बिली कोई से मोरा हुए अमी अन्तोर प्रा आमार आत्मा जाटे कोबो नवारे तुमी एक हथिक हमयर हथिक का मेटा तुमी कोड़िगो नवाईला और तुमी पीस उधुक्य आहिला एक अथा तु जातिया तुमी भूलो गिया नहों है करने लेखो के कोई सेज हथिक हमयर ह जोखिन का हर जगा पर एक घेडा दाता है वहां तका अपनी ही घेडों के बीच केद हो जाता है और जिंदेगी की आपका कोई मजा उसे मिल नहीं पाका क्योंकि जोखिन से बचने की कोशिश में असल में उसने जिंदेगी तो ही आनी मेरोग रखा है तो जिवानों है किको जिंदेगी में अन्त में हम उतना ही पाते हैं जितना कि उसमें पूजी लगाते हैं या पूजी लगाना जिंदेगी के संकत का सामना करना है उसके उस पन्ने को उलत कर पढ़ना है जिसके सभी अफशाद फूल से नहीं कुछ अंगारों से भी लिखे होते हैं वा लिखे गए हैं जिंदेगी का कुछ भैद से ही मालू है जो जानकर चलता है कि जिंदेगी कभी न खर्म होने वाली तो जीबनों की हुए जी हकले प्रठमे पूजी लगाए बा मुल्धन लगाए हे हकले हे की कोरिवा पारे हंकतर बाविपदर हंभुखित हुआ पारे आरू आमी जीबनों एडिक्टों सबलेगोजे याक किसमान एंगारो असे अकल फुलेई नाए जीबनों के साथ को अगर किनारी की मरीगोई सिप्यों से ही तुम समुद्र के अंतराल में चीपे हुए मुखित कोषकों कोन बहर आएगा यद को से लेखो एज़े जीबनों हाрड ही रऽाघ खिला कोई से झुमी बातुमाल को के कोई से चाठ्रशाठ्रिघ औरर लेखो के कोई विह खे जीबनों हफ्पल हुब के आरी करतिी प्रति टुकतमह दामी गभियरत लीसा बोलेगो दुनिया में जितने भी मज़े बिखेरे गए हैं, उनमें तुम्हारा भी हिस्सा है, वो सिज भी तुम्हारी हो सकती है, जिसे तुम अपनी पोहुच के पड़े मान कर लोते जा रहे हो, कामना कांचन चोटा मत करो, जिन्ने की के फल दोनों हातों से निचोड़ो, रस की निर जिन्चरी तुम्हारे बढ़ाये भी भाषती है, या कोई से लेको खेक्टी गोई से जे, दुनिया होनल, प्रिठी भी होनल, बहुत मौझा आसे बिलीगोशे, वा होकोलु खाले तुमार खोबी धाली बोलो किसमान गोस्तु आसे, और होकोलु गोस्तु भीला तुमार भो कामना काम चल, छोटा मत करो, जिन्देगी के फल, जिवन और जिप फॉल, तुम्ही हाहो खेड़े होंकिन होए, जी तु कोड़ी बोलागे, ये काम तु कोड़ी, तुम्ही दुयू हाटे ले, तुमार माजुले कोड़ी आया ना, अरो टिटे की होब, रखोर नी जोड़ा तुम्ही बोलेओ भोबो, ये अरण जुल्मुत, जो काते अपनी राह बनाये, क्रितदासिया नहीं, किसी का जो चाहे अपनाले, जीवन उनका नहीं युधिस्थिर, जो सेदर्ते हैं, वा उनका जो सरण लो निर्भाय होकर लड़ते हैं, तु ये जुधिस्थिर अप जीवन उन लोगों के लिए नहीं है, जो सामने समर्ड एककर भागते हैं, जो सरण लो, मिर्भाय होकर आगे चलते हैं, ये लड़ते हैं जीवन से, वहीं उसी के लिए जीवन है, और इन और जी काती आगवाहाई रास्ता उलिया, जो बोलेगी हो, डाह को बोलेगे, जुन जो दितमां ताक बनाबब पारे, तो ये जन केटर दाख नहाई बलीगोशे अरजीवनों, हे जने होकल होब पारे, जीजने निर भाये, हाहो खेरे आगवाई जाबब पारे, ये तिया हे ट्वेक वसे एको ठाकिने चे, स्वारान लोग मने, भुस्तु स्थीर बोले जीज जोने निर्भार होई, जुद्धत जोई हो पारे, जुद्धत रोंखे तो जोजी हो पारेते हों, ये असल जोजान, तो हिम्मत और जिंदेगी पार का आलूछना इही समार्थ होता है, आसा कर्टि हो कि तुम लोगों को समझने आई होगी, क्योंकि इतने कम समय में बहुत कुछ समझाना समर्थ, उसमें समर्थ अता आती है, तो मैं जो कुछ भी पढ़ाना चाहती हो, तुम लोगों थोड़े से समय में समभब नहीं है, इसलिए थोड़े सी बातों के लिए, थोड़े सी ज्यान के लिए, मैं कोशिश से कोशिश कर रही हो कि तुम लोगों को पढ आउने प्रास आउने